Hello friends, creative Sarita channel में सभी फ्रेंड्स का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको तोरण पट्टी डिजाइन बनाना बताऊंगी। देखिए बहुत ही खूबसूरत है और बहुत ही जल्दी ये बनता है फ्रेंड्स, और मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगी। वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा और हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe कर लीजिए, बेल आइकन बटन को ज़रूर दबाइएगा। तो चलिए इस toran patti को आगे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा। सबसे पहले तो मैजिक रिंग बनाएंगे और ऊन जो है फ्रेंड्स हमारा वो टू प्लाई का है और क्रोशिया की साइज थ्री एम एम है। तो मैजिक रिंग यहाँ पे बन गया है। इसके आगे हम बनाएंगे तीन चैन। तीन चैन बनाने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए रिंग के अंदर से हमें धागा निकाल के चैन के बराबर क्रोशिया में लेना है। और इसी तरह से फ्रेंड्स देखिए छः राउंड धागा निकाल के हमें क्रोशिया में लेना है। तो छः राउंड यहाँ पे मैंने देखिए धागे को निकाल लिया है। इन सभी फंदों को एक साथ बंद कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड्स एक पफ तैयार हो गया है। इसके आगे हमें पांच चेन तैयार करना है। पांच चेन यहाँ पे हमने बना लिया है। इसके आगे बनाएंगे पफ। फिर यहाँ पे देखिए इसके अंदर से रिंग के अंदर से हमें छः राउंड धागा निकाल के क्रोशिया में लेना है। जैसे हमने फर्स्ट वाला पफ बनाया सेम उसी तरह से हमें सारे पफ तैयार करना है। और एक साथ सभी फंदों को हम साथ में ही बंद करेंगे इस तरह से। ये देखिए दो पफ बन गया। फिर इसके आगे हमें पांच चेन तैयार करना है और यहाँ पे अब पफ बनाएंगे। तो छः राउंड यहाँ से धागा हम निकाल के क्रोशिया में ले रहे हैं। तो इसी तरह से फ्रेंड्स इसमें चार पफ बनेगा और इन सभी फंदों को साथ में बंद करना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स बनाना है। तो इसके आगे हमें पांच चेन बना के फिर एक पफ और तैयार करना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने चार पफ तैयार कर लिया है और इसके आगे देखिए यहाँ पे हमने पांच चेन बनाया है। जो फर्स्ट वाला देखिए पफ है इसी के फंदे में लाके इसको बंद कर देना है। बंद करने के बाद धागे को कट करना है। अब इसके आगे दूसरा हम धागा लगाएंगे और जो ये सब धागा है इसको हम अंदर की तरफ कर लेंगे ताकि धागा ना दिखे।
तो देखिए ये गोला हमारा तैयार हो गया है, इसके आगे दूसरा धागा लगाएँगे। तो यहाँ से देखिए पप के फंदे में से हम दूसरा धागा लगा रहे हैं। नोट लगाते हुए यहाँ से इसके अंदर से निकाल लेंगे इस तरह से। बंद करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए ये जो हमने पांच चेन बनाया है इसके अंदर बनाएंगे हम डबल क्रोशिया। ये देखिए एक डबल क्रोशिया यहाँ पे तैयार हमने किया। ये देखिए दो डबल क्रोशिया, तीन डबल क्रोशिया। तो इसी तरह से इसके अंदर नौ डबल क्रोशिया तैयार कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने नौ डबल क्रोशिया तैयार कर लिया है। अब यहाँ पे देखिए जो पफ का फंदा है ऊपर वाला, इसी में हम सिंगल क्रोशिया से इसको ज्वाइन कर देंगे। ज्वाइन करने के बाद देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो पांच चेन है इसके अंदर हमें नौ डबल क्रोशिया तैयार कर लेना है। तो फ्रेंड्स जैसे फर्स्ट वाला हमने तैयार किया उसी तरह से हम चारों ये बना लेंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए चारों डिजाइन यहाँ पे तैयार हो गया है। इसके आगे अब दूसरा धागा लगाएंगे। तो देखिए जो पफ का फंदा है यहाँ पे यहीं से हम स्टार्टिंग करेंगे। तो यहाँ से धागा निकालते हुए यहाँ पे पहले लॉक कर लेंगे। लॉक करने के बाद फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे जो डबल क्रोशिया का फंदा है इसके अंदर से हम तीन राउंड धागा निकाल के क्रोशिया में लेंगे, छोटा पफ बनाएंगे। तो तीन राउंड यहाँ से हमने धागा निकाल लिया है। सभी फंदों को एक साथ बंद करेंगे। बंद करने के बाद देखिए नेक्स्ट वाला जो डबल क्रोशिया का फंदा है इसके फंदे में से तीन राउंड धागा निकालेंगे। यहाँ पे हमें छोटे छोटे पफ तैयार करने हैं, ज़्यादा बड़ी साइज का नहीं बनाना है, छोटा ही रखना है इसको। और नेक्स्ट वाले फंदे में से फिर यहाँ पे तीन राउंड धागा निकाल के पफ बनाएंगे। इसी तरह से एक एक पफ तैयार कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने पफ को तैयार कर लिया है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, तो इसके अंदर आठ पफ बनेगा। और यहाँ पे देखिए पफ के फंदे में यहाँ पे जिसमें से देखिए ग्रीन धागा हमने निकाला है, इसी के फंदे में इसको ज्वाइन करेंगे।
सिंगल क्रोशिया से इसको बंद कर देना है और फिर इसके आगे हम पफ बनाएंगे। देखिए डबल क्रोशिया के फंदे में से तीन राउंड यहाँ से धागा निकालेंगे और एक साथ इन फंदों को बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जैसे फर्स्ट वाली लाइन का हमने पफ बनाया है, सेम उसी तरह से तीनों फंदों में से हमें बना लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने चारों लाइन का पफ तैयार कर लिया है। दोनों साइड से मैं इसको दिखा दे रही हूँ। इसके आगे दूसरा धागा लगाएंगे। तो यहाँ से देखिए स्टार्टिंग करेंगे, धागे को यहाँ से निकालते हुए नोट लगाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए जो इसका फर्स्ट वाला देखिए पफ है, इसके फंदे में से धागा निकालेंगे। धागा निकालने के बाद एक स्लिप चेन बनाएंगे इस तरह से। ये देखिए एक बन गया स्लिप चेन और इसके आगे एक चेन हमें बनाना है। चेन बनाने के बाद देखिए नेक्स्ट वाले फंदे में से धागा निकालेंगे, फिर स्लिप चेन बनाएंगे और एक चेन। फिर देखिए पफ के फंदे में यहाँ पे यहाँ से धागे को निकालते हुए स्लिप चेन बनाएंगे और एक चेन बनाएंगे। तो इसी तरह से फ्रेंड्स एक स्लिप चेन और एक चेन बनाते हुए लाइन को कंप्लीट करना है। तो थोड़ा आगे तक हम इसको बना के दिखा दे रहे हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ तक हमने बना लिया है, इसी तरह से हमें यहाँ तक बना लेना है। तो फ्रेंड्स ये देखिए इसका बॉर्डर हमने कंप्लीट कर लिया है और इसी तरह से हमें टिक्की को तैयार करना है। बचे हुए ऊन से आप बना सकते हैं इसको। अब इसकी हम पट्टी बनाएंगे। तो दोनों देखिए किनारे का जो डिज़ाइन है यहाँ पे इसको ज्वाइन करेंगे। सुई धागे की मदद से इसको हमें ज्वाइन कर लेना है। तो यहाँ से देखिए इस तरह से इसको हम सिलाई लगा देंगे और एक अच्छा से यहाँ पे गांठ लगा देंगे ताकि धागा ना निकले। और इसको हम दो तीन बार इसको सुई धागे की मदद से यहाँ पे ज्वाइन कर लेंगे अच्छे से, ताकि ये धागा यहाँ पे हमारा टाइट रहे। और इसको नोट लगा के धागे को कट कर देंगे। तो देखिए एक साइड का यहाँ पे हमने सिलाई लगा दिया है फ्रेंड्स। इसी तरह से दूसरे साइड का भी सिलाई लगाएंगे।
तो सिलाई को अच्छे से लगाइएगा ताकि ये धागा ना खुले और यहाँ पे थोड़ा टाइट ज्वाइंट हो। और इसके बाद नोट लगा के धागे को कट कर दीजिएगा। तो यहाँ पे फ्रेंड्स ये देखिए ज्वाइंट हो गया है, इस तरह से पट्टी बनेगा और ये जो बीच का देखिए फूल बन जाएगा। ये जो डिजाइन है इस तरह से ज्वाइंट करते हुए इस पट्टी को तैयार करना है। तो आपके पास जितने कलर का ऊन बचा हो आप उससे बना सकते हैं। और यहाँ पे देखिए इस तरह से दोनों ज्वाइंट को हम सिलाई लगा के बीच में एक फूल का आकार बन जाएगा। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमने सारे टिक्की को ज्वाइंट कर लिया है और ये पट्टी हमारा बनके तैयार हो गया है। देखिए बहुत ही खूबसूरत लग रहा है फ्रेंड्स, आप इसको ज़रूर बनाइएगा। और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा डिज़ाइन कैसा है। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में किसी नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।